सारे लोगों को साथ आना पड़ेगा ये लड़ाई राहूल गांधी की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई कॉंग्रिस की लड़ाई नहीं है ये लड़ाई इस देश को बचाने की लड़ाई है एक ताना शाह से एक कम पढ़े लिखे व्यक्ति से एक एहिंकारी व्यक्ति से इ देश को बचाने की लड़ाई है। पूरा देश ये देख रहा है मैं देश वासियों से अपील करना चाहता हूं। कि भारत हम सब का है ये भारत एक सुतीस करोड़ लोगों का है। हम सबने मिलके आजादी की लड़ाई लड़ी थी। हमारे पुर्खों ने अजादी की लड़ाई लड़ी थी भारत को आजाद कराने के लिए। लेकिन आज की जो सरकार है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रत्व में इस सरकार का स्वरूप अंग्रेजों की सरकार से भी बहुत जादा खौफनाक और खतरनाक है अब लोगों को सामने आना पड़ेगा लोगों को सामने आके इसके खिलाफ लड़ाई लड़नी पड़ेगी अगर हमने भारत को बचाना है तो 130 करोड़ लोगों को एक साथ एकटे होके इस लाए में शामिल होना पड़ेगा सरकार किसी की बने कल को सरकार चाहे इसकी बने चाहे उसकी बने इस पार्टी की बने उस पार्टी की बने वो जरूरी नहीं है लेकिन जिस तरह से जनतंत्र के उपर हमला किया जा रहा है वो सही नहीं है राहुल गांदी जी को लोकसभा की सदस्यता से बरखास्त कर दिया गया जिस तरह से उन्हें उस्मान हानी केस में फसाया गया मैक्सिमम सजा दी गई और चौबिस घंटे के अंदर उनकी लोकसभा की सदस्यता बर्खास्त कर दी गई यह हमारे देश के लिए बहुत चिंता का विशह है हम जुडिशरी का सम्मान करते हैं लेकिन जो जज्जमेंट आया हम उसको उसका समर्थन नहीं करते जिस तरह से उनकी सदस्यता बर्खास्त की गई है वो एक काईराना हरकत है वो एक डरी हुई सरकार की निशानी है लेकिन देश के लिए पूरा आजकल देश के अंदर जो चल रहा है वो देश के लिए बहुत खतरनाक है पूरे देश से ये एक ऐसा माहौल बनाना चाहते है कि देश में बस एक ही पार्टी बचे वन नेशन वन पार्टी और सारी पार्टीयों को खतम कर दिया जाए येक ऐसा महोल बनाना चाहते है कि एक ही नेता बचे वन नेशन वन लीडर, बाकि सारी लीडर्स को खतम कर दिया जाए इसी को तो ताना शाही कहते हैं, इसी को तो डिक्टेटर्शिप कहते हैं पूरा देश ये देख रहा है मैं देश वासियों से अपील करना चाहता हूँ कि ये भारत हम सब का है ये भारत 130 करोड लोगों का है हम सब ने मिलके आजादी की लड़ाई लड़ी थी हमारे पुर्खों ने आजादी की लड़ाई लड़ी थी आजाद भारत को आजाद कराने के लिए लेकिन आज की जो सरकार है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नित्रत्व में इस सरकार का स्वरूप अंग्रेजों की सरकार से भी बहुत जादा खौफनाक और खतरनाक है अब लोगों को सामने आना पड़ेगा लोगों को सामने आके इसके खिलाफ लड़ाई लड़नी पड़ेगी अगर हमने भारत को बचाना है तो 130 करोड़ लोगों को एक साथ एकटे होके इस लाए में शामिल होना पड़ेगा सरकार किसी की बने कल को सरकार चाहे इसकी बने चाहे उसकी बने इस पार्टी के बने उस पार्टी के बने वो जरूरी नहीं है लेकिन जिस तरह से जनतंत्र के ऊपर हमला किया जा रहा है वो सही नहीं है पार्टिया इंपॉर्टन नहीं है मैंने का लोग इंपॉर्टन है अभी अभी मैंने इस देश के अगर एक आटो रिक्षा वाले को वाटसेप मेसेज भेजने में डर लगता है तो आपने 130 करोड लोगों को डरा के रखा हुआ है ऐसे देश कैसे चलेगा डर डर के लोग कैसे जीएंगे और क्यों डर डर के जीए हम हमारा देश है हम आजाद भारत के आजाद ना है सब को ढईढर की यह समको और lotta की अग मत्यादो के लिए जादा रश्ते काफी खराब रहे हैं लेकिन कशोड हो इंप्ति नहीं है हमारे आपस के रिष्टे इंपोर्टन नहीं है इस ताइम देश को बाचाना इंप्पॉर्टन यह मीडिया के ऊपर प्रहार और मैं अगर कहूं कि मेरी इस चैनल से बंती नहीं है, वो इंपोर्टन नहीं है, किसी से बंती है या किसी से नहीं बंती, इस से व्यक्तिगत अच्छे रिष्टे हैं कि व्यक्तिगत बुरे रिष्टे हैं वो इंपोर्टन नहीं है, 130 करोड लोगों को सब लोगों को साथ आना पड़े, सा यारे लोगों को साथ आना पड़ेगा यह लड़ाई राहूल गांधी की लड़ाई नहीं है यह लड़ाई कॉंग्रिस की लड़ाई नहीं है यह लड़ाई इस देश को बचाने की लड़ाई है एक ताना शाह से एक कम पढ़े लिखे व्यक्ति से एक एहिंकारी व्यक्ति से इस देश को बचाने की लड़ाई